हेलो गाइस, आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल पे। आज एक बार फिर से मैं हाजिर हूँ आप सभी लोगों के साथ एक रिक्वेस्टेड वीडियो लेकर, जो कि मैं, जो कि है लोकोमोशन या फिर आप लोग कह सकते हैं मूवमेंट ऑफ Paramecium. तो चलिए शुरू करते हैं फिर से आज का हमारा टॉपिक लोकोमोशन इन Paramecium. क्योंकि किसी भी और ऑर्गेनल को समझने के लिए, उसके मूवमेंट को समझने के लिए सबसे पहले उसके बारे में जानना ज़रूरी होता है। तो चलिए हम लोग पहले थोड़ा सा Paramecium के बारे में जान लेते हैं। तो Paramecium जो है वो एक यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म है जो, जो कि बहुत ही ज़्यादा एग्ज़ाम में पूछा जाता है, इसीलिए आप लोग वीडियो को थोड़ा सा भी स्किप ना करें। तो Paramecium जो होता है यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म है जो जो शू के, जो शू के शोल के आकार का होता है, जिसे कि जैसा कि फिगर में मेंशन किया गया है, Paramecium को उसी टाइप में होता है। ये सिंगल सेल होता है और फाइलम प्रोटोजोआ से बिलोंग करता है। अब हम अपने टॉपिक की ओर आगे बढ़ते हैं कि locomotion and movement of Paramecium होता क्या है। तो जिस प्रकार फिगर में दिखाया गया है इसी टाइप में हमारा Paramecium में लोकोमोशन की प्रोसेस कंप्लीट होती है। तो स्टेप वाइज हम लोग एक एक करके स्टडी करेंगे। तो Paramecium is a ciliated protozoan represented ciliary locomotion. During locomotion, cilia beats like a pendulum with downward effective stroke and upward recovery stroke. तो इसका मतलब है Paramecium के सिलिएटेड प्रोटोजोआ हैं जो सिलरी लोकोमोशन को दर्शाता है। लोकोमोशन के दौरान सिलिया नीचे की ओर प्रभावी स्ट्रोक और ऊपर की ओर रिकवरी स्ट्रोक के साथ पेंडुलम की तरह बीट करता है। तो जो सिलिया है वो इस प्रोसेस में एक पेंडुलम के तरह बीट करता है।
जो ऊपर की ओर होता है प्रभावी स्ट्रोक और जो नीचे की ओर होता है वो होता है रिकवरी स्ट्रोक। तो ये है हमारा Paramecium के सिलियरी प्रोटोजोन जो सिलिया के द्वारा लोकोमोशन को दर्शाता है। लोकोमोशन के दौरान सिलिया नीचे की ओर प्रभावी स्ट्रोक और ऊपर की ओर रिकवरी स्ट्रोक के साथ पेंडुलम की तरह बीट करता है। तो नेक्स्ट हम लोग पढ़ेंगे इसके आगे क्या है कि cilia of longitudinal axis beats meta metachronically and cilia is transverse few beats synchronously result and animal move forward toward target. तो लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस के का सिलिया मेटाक्रोनिकली बीट करता है और ट्रांसवर्सली एक्सिस के सिलिया साइनोक्रोनिकली के रूप में रिजल्ट देता है और एनिमल टारगेट की ओर आगे बढ़ता है। तो जो सिलिया है वो लॉन्गिट्यूडनल एक्सिस पे वर्क करता है। There are present wave of ciliary beating of beating from anterior और posterior body ends and vice versa during locomotion. तो लोकोमोशन के टाइम बॉडी के एंटेरी पोस्ट एंड इसके विपरीत सिलरी लोकोमोशन की वाई में वाइस वर्षा के द्वारा लोकोमोशन की प्रोसेस होती है। Due to oblique beating of colour as well as beating of large oral cilia, animal spilling rate of gyrate left hand side in this path of locomotion. तो लार्ज ओरल सिलिया के लोकोमोशन के कारण एनिमल के लोकोमोशन लाइट राइट मतलब लेफ्ट हैंड साइड होते हैं। Paramecium caudatum locomote 115 micron or more per second beating of cilia in an active process occur by expenditure of energy. तो Paramecium कार्डेटम 1500 एंगस्ट्रॉम या उससे अधिक प्रति सेकंड की गति से चलता है। सिलिया की धड़कन ऊर्जा के व्यय के वैसे एक सक्रिय प्रतिक्रिया होती है। तो अब लोकोमोशन एक Paramecium को एक बार फिर से अच्छे से जान लीजिए कि Paramecium का सिलिया प्रोटोजोआ के जो सिलिएटेड लोकोमोशन को दर्शाता है। लोकोमोशन के दौरान सिलिया नीचे की ओर प्रभावी स्टॉक और ऊपर की ओर रिकवरी स्टॉक की ओर आगे बढ़ता है, बीट करता है, जो पेंडुलम के आकार का बीट करता है। और लॉन्गिट्यूडिनल एक्सिस का सिलिया मेटाक्रोनिसली बीट करता है और ट्रांसवर्सली एक्सिस के सिलिया साइलोक्रोमेट्रिक के रिजल्ट का रिजल्ट देता है और एनिमल लार्ज एनिमल टारगेट होके आगे बढ़ जाता है। लोकोमोशन के टाइम बॉडी के एंटीरियर और पोस्टीरियर इंड विपरीत से सिलरी लोकोमोशन की वाइस वर्षा होती है। लार्ज ओरल सीलिया लोकोमोशन के कारण एनिमल के locomotion life right hand side होते हैं। Paramecium कार्डेटम 1500 एंगस्ट्राम या उससे अधिक प्रति सेकंड की ओर से गति करता है। सिलिया की धड़कन ऊर्जा के व्यय के व्यय से एक सक्रिय प्रतिक्रिया होती है। अगर आप लोगों को लोकोमोशन ऑफ Paramecium से कुछ भी जानना हो तो आप लोग comment box में कमेंट कर सकते हैं। इससे पहले हम लोगों ने Paramecium का इंट्रोडक्शन एंड क्लासिफिकेशन को स्टडी किया है, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, आप लोग वहां जाके देख सकते हैं। एंड बेस्ट स्टडी के लिए आप हमारे Telegram channel से भी जुड़ सकते हैं। Thanks for watching. If you like my video, please like and comment, and in comment box also share this video to your friends. Subscribe for more videos. Thanks for watching.